हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में। एंड आज के इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि jio pos lite application में मोबाइल नंबर चेंज कैसे करें। तो इस टॉपिक पर बहुत से भाई लोग का कमेंट आ रहा था कि हमारा मोबाइल नंबर चेंज करना है jio pos lite application से। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको फुल जानकारी देने वाला हूँ, क्या jio pos lite application से मोबाइल नंबर चेंज करना संभव है या नहीं। तो बने रहिए वीडियो में एंड तक। एंड वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
तो चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले jio pos lite application को ओपन कर लेते हैं। अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है, प्ले स्टोर एप्लीकेशन में जाके वहां से आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लें। और अगर अभी तक आपने इस एप्लीकेशन में रजिस्ट्रेशन नहीं किया है या आईडी नहीं बनाया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने इस वीडियो का लिंक डाल दिया है कि jio pos lite id kaise banaen। उस वीडियो को आप देख करके jio pos lite application में आईडी बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पर jio pos lite application को ओपन कर लेता हूँ। तो हमारा simply jio pos lite application यहाँ पर ओपन हो रहा है। एंड एप्लीकेशन ओपन होने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर हमें मोबाइल नंबर चेंज करना है। तो यहाँ पर मोबाइल नंबर चेंज करने के लिए यहाँ होम पेज पर इसके कोई भी ऑप्शंस यहाँ देखने को नहीं मिलता है, जैसे कि यहाँ पर हम देख लेते हैं पहले। एंड जैसे यहाँ पर हम सारा चेक कर लिए हैं, यहाँ पर सामने में कोई भी कुछ नहीं मिल रहा। इसके बाद यहाँ पर हम कम्युनिटी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ से यहाँ भी कोई ऑप्शन नहीं दिया है। इसके बाद यहाँ पर हम क्लिक करते हैं एंड हिसाब किताब वाले ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करते हैं, यहाँ पर भी आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। इसके बाद लास्ट बचा है प्रोफाइल आइकन, तो सिंपली इस पर हम क्लिक कर देंगे। तो जैसे प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करेंगे, यहाँ आपका पूरा डिटेल्स देखने को मिल जाता है। तो जैसे कि यहाँ पर हम प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमें आप बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो इनमें से सबसे पहला ऑप्शन माई अर्निंग्स का है, पासबुक का है, Jio phone X, Jio Bharat devices and distribute SIM, vouchers and coupons, and यहाँ पर profile information, Jio fibre lite onboarding, fibre lead, setting, feedback, refer a friend, FAQ, app information. तो जैसे कि यहाँ पर हम सेटिंग पर क्लिक करते हैं एंड सेटिंग पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें मोबाइल नंबर चेंज करने का कोई भी ऑप्शंस देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पर अगर आपका एम पिन भूल चुके हैं तो यहाँ पर आप एम पिन फॉरगेट कर सकते हैं। अगर आपको एम पिन चेंज करना है तो यहाँ से आप अपना एम पिन चेंज कर सकते हैं। नीचे टर्मिनेट अकाउंट का ऑप्शन दिया है, इससे आपका अकाउंट डिलीट हो सकता है। एंड इसके बाद यहाँ से हम बैक चलते हैं। एंड बैक आने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन और देखने को मिल रहा था, यहाँ पर प्रोफाइल इंफॉर्मेशन। सिंपली इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप यहाँ पर आपका पूरा डिटेल्स देखने को मिल जाता है। जैसे कि जब आप jio pos lite application का आईडी बनाते हैं उस वक्त जो भी आप डिटेल्स डालते हैं यहाँ पर सारा कुछ देखने को मिल जाता है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका P R M I D यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर ईमेल आईडी, यहाँ पर आपका सर्कल दिखाई देगा कौन सा स्टेट से है। यहाँ पर जिस भी टाइप का पार्टनर टाइप चूज करेंगे वो सब देखने को मिल जाएगा। डीलर टाइप यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। जीएसटी नंबर यहाँ से चेंज कर सकते हैं। बैंक डिटेल यहाँ से चेंज कर सकते हैं। वर्क लोकेशन यहाँ से चेंज कर सकते हैं। रेसिडेंट एड्रेस यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। पर यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर चेंज करने का कोई भी ऑप्शंस देखने को नहीं मिलता। तो उम्मीद है दोस्त समझ गए होंगे कि जिस मोबाइल नंबर से आप jio pos lite application का आईडी बनाते हैं वही नंबर आपका परमानेंटली यहाँ पर वेरीफाइड हो जाता है। ना तो उसे आप चेंज कर सकते हैं ना ही कुछ। बाकी यहाँ पर जो और भी अदर ऑप्शंस दिए हैं उनमें से आप चेंज या करेक्शन यहाँ पर कर सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों ये जानकारी आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो हम यहाँ पर लाते रहते हैं। And jio pos lite application में किसी भी प्रकार की अदर जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.